हमारा लॉजिकल फॉर्मूले के ऊपर है। तो चलिए हम लॉजिकल फॉर्मूले को आज हम पढ़ते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं लॉजिकल ऑपरेटर की। हमारे पास जो लॉजिकल ऑपरेटर है वो है greater than, less than, greater than equal to, less than equal to and not equal to. ये हमारे एंड इक्वल टू, ये हमारे लॉजिकल ऑपरेटर है। लॉजिकल जैसे मैथमेटिकल ऑपरेटर होते हैं प्लस माइनस डिवाइड वगैरह, ऐसे हमारे पास ये लॉजिकल ऑपरेटर है। ये हमारे पास जो है लॉजिकल ऑपरेटर है। अब बात आती है कि लॉजिकल ऑपरेटर हम किस तरीके से यूज करते हैं। जैसे कि अगर आ, आपको ट्वेंटी प्लस थर्टी को प्लस करना है, इसके लिए आप दो तरीके से सम लगा सकते हैं या फिर आप इसको दस प्लस कर सकते हैं। तो प्लस किया आपने क्या किया, आपने मैथमेटिकल ऑपरेटर को यूज किया। उसी तरीके से मैं लॉजिकल ऑपरेटर यूज करना चाहता हूँ। तो सेल्स में यहाँ पे मैं यहाँ पे हम करना चाहते हैं, तो मुझे चेक करना है कि इस पर्टिकुलर कॉलम ए के अंदर में जो नंबर दिए गए हैं वो नंबर क्या ग्रेटर देन फिफ्टी है। जब भी इस तरह की बातें आती है कि मुझे चेक करना है कि क्या ग्रेटर देन फिफ्टी है या नहीं है, तो हमें एक इफ फॉर्मूले ही दिखता है। बता दूं कि इफ फॉर्मूले ये चेक करने का लिए नहीं होता है कि क्या ग्रेटर देन फिफ्टी है कि नहीं, और ट्रू एंड फॉल्स की रिगार्डिंग करता है। मतलब कि उसके लिए हमें यूज कर सकते हैं ऑपरेटर। तो मैं डायरेक्टली जाऊं इक्वल प्रेस करूं, क्योंकि इक्वल इसलिए प्रेस कर रहा हूं कि इक्वल प्रेस करने से फॉर्मूला स्टार्ट होता है। अगर ये ग्रेटर देन फिफ्टी है, बस ऐसे एंटर करने पे अगर आपका रिजल्ट, आपका जो कंडीशन मैच होता है, मतलब फुलफिल होता है, ट्रू होता है, तो रिजल्ट आपका ट्रू आएगा। अगर कंडीशन मैच नहीं करता है, फॉल्स होता है, तो कंडीशन आपका यहाँ पे रिजल्ट आपका फॉल्स आएगा। तो डायरेक्टली आप इस तरह का ऑपरेटर यूज कर सकते हो। डायरेक्टली ये पूरे ऑपरेटर तो greater than a not equal के लिए होता है। अब अगर आपको इस ट्रू और फॉल्स के जगह पे कोई और रिजल्ट चाहिए होगा, जैसे कि ओके, पेंडिंग, इस तरह के कुछ अपने खुद के रिजल्ट अपीयर करवाने हैं, तो यहाँ पे हम यूज करेंगे कौन सा फॉर्मूला, if का फॉर्मूला। If logical test लेता है और यहाँ पे यहाँ पे लिखता है ओके, यहाँ पे लिखता है ओके, एक मिनट एक मिनट दीजिएगा, ओके, और यहाँ पे पेंडिंग, ठीक है। तो इसको क्या चाहिए होता है, just result true and false, सिर्फ ट्रू एंड फॉल्स चाहिए होता है। अब इस ट्रू एंड फॉल्स के बिहाफ पे रिजल्ट अपीयर करता है।
सर क्वेश्चन है
तो दोबारा बताइए, दोबारा बताइए क्या है
हाँ सर, इस फॉर्मूला मैं बता रहा हूँ आपको, मैंने इस फॉर्मूला लगाया, इस फॉर्मूले में रिजल्ट दिया बी टू।
ओके, क्या?
बी टू क्या है कि चेक करेगा कि अगर रिजल्ट ट्रू हुआ तो ये इसको शो करेगा, अगर रिजल्ट फॉल्स है तो इसको शो करेगा।
हम्म।
सर, लेकिन आप बी टू को किसी के किसी के साथ कंपेयर कर कर नहीं रहे, लाइक बी टू।
हाँ, तो मैंने आपको मैं आपको यही तो समझा रहा हूँ कि इसको कंपेयरिंग नहीं चाहिए होता है, जस्ट ट्रू एंड फॉल्स चाहिए होता है, ठीक है। और कंपेयरिंग यहाँ पे हो रहा है, मतलब कि जो हम लोग जनरली if में लिखते हैं यहाँ पे कि इफ अगर एक greater than twenty greater than fifty है तो यहाँ पे हम दो फॉर्मूले को मिक्स कर रहे हैं। This is not a part of the if, ये इसका एक अलग अपनी प्रॉपर्टी है, लेकिन हम इसके साथ मर्ज कर देते हैं कि भैया तो यहीं पे चल, हम इस अलग में लिखते हैं। पेंडिंग आया, मतलब कि एक है कि आप जरूरी नहीं है, बहुत सारे बच्चे ये बताने की जरूरत इसलिए समझा रहा हूँ कि बहुत सारे बच्चे क्या है ना कि उनके रिजल्ट अगर ट्रू एंड फॉल्स आता है तो equal to true equal to false कर देते हैं, जो कि कभी कभी गलत हो जाता है। किसके मा, किसके माइक से शोर आ रहा है? संजीव जी के माइक से शोर आ रहा है, सब तो म्यूटेड है। किसी के माइक से शोर आ रहा है काफी, किसके माइक से शोर आ रहा है?
ओके, तो आगे हम बढ़ते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। तो हमारे पास जो टॉपिक है यह है कि यहाँ पे अब जैसे कि इन्होंने बोला पेंडिंग, तो जब भी हम कोई फॉर्मूला लगाते हैं, जैसे मैंने आप इस का फॉर्मूला लगाया, देखिए संजीव जी, संजीव गौतम जी यहाँ पे ध्यान से देखिए, जब भी आप फॉर्मूला लगाते हो तो जैसे आपने फॉर्मूला लिखा तो वो फॉर्मूला की लिस्ट नीचे आप इस तरह से खुल के आ जाएगा और साथ में जो सिलेक्टेड होगा उसका यहाँ पे उसकी डेफिनेशन आ जाएगी आपको। टैब मारिए, टैब मारते उसका आपका जो है फॉर्मूला अपने आप ब्रैकेट पूरा लग जाएगा और ब्रैकेट ओपन हो जाएगा। इसमें नीचे जो दिख रहा है एक्सप्रेशन, इसको बोलते हैं साइंटेक्स। इस फॉर्मूले में तीन इनपुट है। कैसे? यहाँ लिखा हुआ है कि logical test comma value of true comma and value false comma. तो लॉजिकल टेस्ट में मैंने ट्रू एंड फॉल्स को सिलेक्ट कर लिया। अब मुझे दूसरा इनपुट सिलेक्ट करना है वैल्यू ट्रू। तो वैल्यू ट्रू कब का पे जाने के लिए हमें कॉमा लगाना पड़ेगा। मैं एक इनपुट से दूसरे इनपुट जाने के लिए हमें कॉमा का यूज करना पड़ता है। अगर हम कॉमा का यूज ना करें तो एक इनपुट से दूसरे इनपुट पे हम नहीं जा पाएंगे। अभी देखिए हाईलाइट कौन सा आ गया, ऑटोमेटिक बोल्ड आ गया वैल्यू ट्रू। अब इसमें हमें अगर किसी सेल का रेफरेंस लेना है तो हम डायरेक्टली क्लिक कर सकते हैं, कोई नंबर डालना है तो हम डायरेक्टली लिख सकते हैं। लेकिन अगर आपको कोई टेक्स्ट डालना है तो टेक्स्ट के लिए आपको यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमा के अंदर में डालना पड़ेगा। अगर आप इन्वर्टेड कॉमा के अंदर इस पर्टिकुलर टेक्स्ट को नहीं डालते हो तो आपका ओके नाम का फॉर्मूला ढूंढेगा, नहीं मिलेगा और एन ए का रिजल्ट दे देगा आपको, हैश नेम का एरर रिजल्ट दे देगा। इसलिए किसी भी टेक्स्ट को एंटर करने के लिए हमें इन्वर्टेड कॉमा लगाना पड़ता है। Then अगर हमने वैल्यू ट्रू हमारा यहाँ बोल्ड है, मैंने इसको फुलफिल कर लिया। अब नेक्स्ट मुझे एंट्री करनी है वैल्यू फॉल्स, जिसके लिए अगेन हम कॉमा यूज करेंगे एंड वैल्यू फॉल्स की जगह पे हम यूज करेंगे जो भी आप यूज करना चाहते हो यूज कर लीजिए, ठीक है। तो एक फॉर्म समझ में आया Sanjeev ji, comma inverted comma normal comma क्यों लगाते हैं,
ये मेरी समझ में नहीं आता ये। ठीक है।
आया समझ में आपको अभी?
आ गया।
ओके। अब यहाँ पे एक चीज और देखिए कि जब भी आप फॉर्मूला लगाते हो ना तो इसमें जो एक्सप्रेशन आता है लॉजिकल टेस्ट नॉर्मल है, value true and value false में बड़ी ब्रैकेट लगा हुआ है। या फिर आप वी लुकअप ही लगाते हो, इक्वल वी लुकअप ही लगाते हो, तो वी लुकअप में देखिए सब नॉर्मल है, रेंज लुकअप जो है वो आपका बड़ी ब्रैकेट में है।
ये बड़ी ब्रैकेट में क्यों है? कुछ इंडिकेट तो नहीं कर रहा है मुझे बड़ी ब्रैकेट? जी हाँ, इंडिकेट कर रहा है। देखिए जब भी हम इनपुट करते हैं हमारे पास इनपुट दो तरह के होते हैं। जब भी हम सारे फॉर्मूला के इनपुट, जैसे मैंने बताया आपको कि lookup value table add है, कॉमा कॉमा लगा के हम इनपुट करते हैं। तो इनपुट दो तरह के होते हैं, एक होता है हमारा रिक्वायर, एक होता है ऑप्शनल। अब देखिए कि अगर मैं इसमें लुकअप वैल्यू ना डालूं तो मेरा फॉर्मूला बाहर ही नहीं आने देगा। सेम ऐसे ही लिव इसमें इसमें मैं लॉजिकल टेस्ट ना डालूं तो मुझे बाहर नहीं आने देगा। लेकिन अगर मैं लॉजिकल टेस्ट डाल के कॉमा डालूं, लॉजिकल टेस्ट पूरा कैसे हो गया कॉमा से, और मैं एंटर करके बाहर आ सकता हूं। ठीक है, बाहर आ सकता हूं। इसका मतलब है कि जो आपका वैल्यू टू है, मतलब जो बड़ी ब्रैकेट में जो एक्सप्रेशन आता है वो आपका ऑप्शनल है, मतलब उसकी डालने की जरूरत नहीं है। आप डालोगे तो उसके अकॉर्डिंग रिजल्ट आएगा, नहीं डालोगे तो डिफॉल्ट डाल। अगर मैं यहाँ पे डाल दूं पेंडिंग, ओके पेंडिंग, तो ओके पेंडिंग आएगा, नहीं तो ब्लैंक जीरो फॉल्स आएगा। तो किसी भी फॉर्मूला, not if formula, किसी भी फॉर्मूला का आप यूज कीजिए, अगर इस तरह का बड़ी ब्रैकेट में है तो ऑप्शनल होता है, उसको डालने की जरूरत नहीं है, आप डालोगे तो फिर डालने का अकॉर्डिंग रिजल्ट आएगा। ठीक है,
जी।
तो चलिए हम इसके कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं। तो इसके एग्जाम्पल देखने के लिए मैं एक फाइल ओपन कर लेता हूं। मैं यहाँ पे इसके आज आपको दस एग्जाम्पल है, दस एग्जाम्पल के बारे में हम डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन है हमारे पास, देखिए हमारे पास नेम है एंड यहाँ पे सेल्स की क्वांटिटी है, मुझे इससे कमीशन देना है। कमीशन बोला है कि चालीस रुपये पर पीस आपको मिलेगा। जैसे कि ये मान लो कि क्वांटिटी मान लीजिए डी वी डी का, तो बोला कि आपको चालीस रुपये पर डी वी डी का कमीशन मिल जाएगा। लेकिन कंडीशन ये है कि आपकी डी वी डी का सेल मोर देन सिक्सटी होना चाहिए। मोर देन सिक्सटी है तो मैं आपको जितना सेल करोगे उतने का चालीस रुपये पर पीस के हिसाब से दे दूंगा, और चालीस से नीचे करते हो तो आपको मैं एक रुपया नहीं दूंगा, तो साठ से नीचे करते हो तो एक रुपया नहीं दूंगा। तो कंडीशन है कि if quantity is greater than sixty then commission equal to quantity multiply by forty. यहाँ पे कंडीशन डालेंगे कि इफ, पहली कंडीशन है कि क्या क्वांटिटी मतलब कि B two is greater than equal to sixty है। अगर अगर सिक्सटी है तो क्या करो, इस क्वांटिटी को मैंने बी टू को मल्टीप्लाई कर दो फोर्टी से, वरना जीरो। मैंने कंडीशन दिया कि B two is greater than equal to sixty then B two multiply by forty, नहीं तो जीरो। तो
ठीक है, जीरो क्या मतलब है?
जीरो मतलब अगर हम जीरो नहीं डालेंगे तो फॉल्स आएगा।
तो आपको फॉल्स चाहिए या जीरो चाहिए, आप डिसाइड कर लो, क्योंकि इफ के तीन कंडीशन चाहिए ना।
अच्छा अच्छा, ये ट्रू और फॉल्स में जीरो वन का भी कुछ चक्कर है जैसे?
नहीं नहीं, इसमें इसमें कोई नहीं, इसमें कोई चक्कर नहीं।
अच्छा।
हमने जीरो ही डाल दिया ना, हमने हमने जीरो इसलिए डाला ना कि हमारे क्वेश्चन में तो नहीं है। अगर जिसका साठ नहीं हुआ उसको क्या मिलेगा? अगर आप अगर मान लीजिए दीजिए तो एक पूछेगा कि जो चालीस नहीं है, जिसका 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 सिक्सटी से ऊपर है फिर नीचे है, जैसे कि फोर्टी वन है, तो फोर्टी वन को तो भाई हमें पैसा तो देना ही नहीं है, तो क्या दूं? तो मैं बोला जीरो शो कर दो, यहाँ पे मल्टीप्लाई तो करना नहीं है तो जीरो शो कर दो। तो जहां पे कंडीशन फॉल्स होगा, मतलब कि साठ से नीचे होगा, वहां पे जीरो शो कर देगा, और जहां पे साठ से ऊपर होगा, जितना नंबर होगा उसमें मल्टीप्लाई बाई फोर्टी कर देगा। यहाँ देखिए पैंसठ है, मल्टीप्लाई फोर्टी फोर्टी फोर्टी, यहाँ पे zero zero forty zero zero zero. समझ में आया?
हम्म।
कोई डाउट किसी को?
अच्छा, एक ना मेरी स्क्रीन ले सकते हो आप एक मुझे बताने के लिए कि इसका क्या मतलब है अपने उस पर?
इसका क्या मतलब है? इसका क्या मतलब है?
हाँ, मेरे पे एक शीट है, उसमें एक स्क्रीन है, उसमें फॉर्मूला है, इसका मीनिंग बता सकते हो आप मुझे?
हाँ हाँ, मैं बता दूंगा, मैं टॉपिक खत्म कर लेता हूँ फिर बता देता हूँ सर आपको। और मैं वापस जाऊंगा तो टॉपिक से भटक जाऊंगा सर, तो आपका माइंड इस चीज से डाइवर्ट हो जाएगा।
हाँ हाँ, तो इसका ही है, ठीक है।
ओके, अब मेरे पास यहाँ है कि किसी पर्टिकुलर बंदे का मार्कशीट है मेरे पास। अब मुझे इसमें पास रिजल्ट में पास और फेल डिक्लेयर करना है। पास मैं तभी करूंगा जब उसका मार्क्स फोर्टी से ज्यादा होगा या फोर्टी के बराबर होगा। फेल कब डिक्लेयर, अदरवाइज मैं उसको फेल डिक्लेयर करूंगा। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा कि इफ अगर बी टू मतलब कि thirty five is greater than equal to forty, अगर एक कंडीशन ट्रू होता है, मतलब कि मैं कंडीशन डाला, एक कंडीशन ट्रू होता है तो क्या करो, यहाँ पे पास। अब पास क्या है? पास एक आपका वर्ड है, करेक्टर है, टेक्स्ट है, तो उसको हम इन्वर्टेड कॉमा में डालेंगे। फेल है तो क्या डालेंगे? Fail, otherwise fail. तो इसमें हुआ है कि इसको मैंने दो बोला, बोले मैं बोला कि बी टू क्या, B two greater than forty है, और ग्रेटर देन फोर्टी है तो पास दे दो, नहीं तो फेल दे दो। तो ये ऑप्शन आ गया, एक कंडीशन हो गया। तो इस कंडीशन में बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम दो एक जो है ना एक कंडीशन देते हैं, तो इसको एक्सेल को बोलते हैं कि एक कंडीशन दिया उस पर दो चॉइसेस देते हैं कि कंडीशन अगर ऐसा हुआ ए कर दो, ऐसा नहीं हुआ तो ए कर दो।
जैसे एग्जाम्पल कि आ, मैंने आपको बोला कि नेहरू पैलेस जाओ, तो मैंने बोला कि नेहरू पैलेस जाओ, एक किताब खरीद के लानी है, लेकिन किताब का राइटर जॉन बार्कनविच होना चाहिए। अगर जॉन बार्कनविच है तो किताब खरीदो, नहीं तो नहीं खरीदो। तो किताब खरीदना काम हो गया। कंडीशन क्या हो गया कि जॉन राइटर जो है जॉन बार्कनविच होना चाहिए, है तभी खरीदना है, वरना नहीं खरीदना है। तो सेम आप ऐसे करोगे, अगर जॉन बार्कनविच है तो खरीद के लाओगे, वरना नहीं लाओगे। तो सेम तरीके से मैंने कंडीशन पास आउट किया कि अगर यहाँ पे ग्रेटर देन फोर्टी है, greater than equal to forty है तो पास देना है, नहीं तो फेल देना है। तो एक्सेल भी हमने अपने रियल लाइफ की तरह यहाँ पे आपको वर्क कर दिया। तो एग्जाम्पल समझ में आया।
हाँ जी।
और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। अब यहाँ पे देखिए, अब ये क्या है कि मेरी आ, मेरे ये है का एक गाड़ी है, तो गाड़ी को मैं कॉल सेंटर में लगा रखा हूँ और जितना किलोमीटर चलता है उस किलोमीटर के यहाँ पे, तो मेरे कॉल सेंटर ने हमें क्या किया है कि रेट दिया हुआ है, लोकल का एक अलग रेट दिया है और आ, मतलब कि आउट आउट ऑफ स्टेशन का एक आ, अलग दिया है, रेंज दिया है, रेट दिया है। तो मुझे यहाँ पे ये करना है, सेक्रीफाई करना है कि कौन लोकल एरिया में गाड़ी चली है, कौन लोकल एरिया से बाहर मतलब कि सिटी एरिया में गाड़ी चली है। तो कंडीशन लोकल एरिया किसको कहा जाएगा, जो ग्रेटर देन जो लेस देन टू हंड्रेड है लोकल होगा, जो ग्रेटर देन टू हंड्रेड है वो एस टी डी होगा। तो मुझे यहाँ पे जस्ट प्रिंट करना है कि कौन सा लोकल है कौन सा एस टी डी है। तो यहाँ पे मैं कंडीशन लगाया कि if distance मतलब कि B two is greater than equal to two hundred, तो यहाँ पे एस टी डी शो होना चाहिए, एस टी डी। अगर फॉल्स हुआ तो क्या आना चाहिए, local. B two is greater than equal to S T D, नहीं तो लोकल, यहाँ पे आ गया। ठीक है, अगली अगली एग्जांपल की तरफ बढ़ते हैं। अब मुझे इस पर टैक्स कैलकुलेट करना है, तो टैक्स कैलकुलेट करना है तो यहाँ पे कंडीशन है कि अगर M R P is greater than equal to five hundred, अगर एम आर पी आपकी फाइव हंड्रेड से ज्यादा है तो मैं एम आर पी का बारह परसेंट टैक्स हमें गवर्नमेंट को देना पड़ेगा या फिर टैक्स में लगाना है, अदरवाइज टैक्स का पांच परसेंट निकालना है। मतलब पांच सौ से नीचे की अमाउंट है तो पांच परसेंट टैक्स देना है, पांच पांच रुपए पांच सौ से ऊपर की अमाउंट है तो मुझे बारह परसेंट का टैक्स देना है। यहाँ पे मुझे टैक्स कैलकुलेट करना है। यहाँ पे कंडीशन देंगे कि if अगर M R P is greater than equal to five hundred ऐसा हुआ तो एम आर पी का बारह परसेंट निकालना है। तो परसेंट निकालने के लिए जस्ट आपको बारह परसेंट से मल्टीप्लाई कर देना होता है। पाँच सौ को बारह परसेंट से मल्टीप्लाई करेंगे तो कैलकुलेट करके आपको बारह परसेंट निकाल देगा। अगर नहीं हुआ तो same B two A two का फाइव परसेंट, ये आपका कैलकुलेट हो गया। यहाँ पे फाइव परसेंट निकला है, यहाँ पे आपका बारह परसेंट निकला है। क्लियर है, कोई डाउट?
हाँ बिल्कुल सही।
आगे बढ़ते हैं। अब मुझे इसमें नाइट नॉर्मल शिफ्ट और ओवर टाइम कैलकुलेट करना है। कंडीशन ये है कि ये हमारा टाइमिंग है, ड्यूटी लीव ड्यूटी का टाइम है जब मैं अपने ऑफिस से बाहर आया हूँ। तो इसमें है कि अगर मैं रात के दस बजे के बाद अगर घर ऑफिस छोड़ता हूँ तो मैं ओवर टाइम लग जाएगा, ओवर टाइम चल जाएगा, नहीं तो नॉर्मल शिफ्ट, नॉर्मल टाइम। अब इसमें प्रॉब्लम ये है कि आप जो है इस कंडीशन में, इस कंडीशन इसको सिलेक्ट करके आप ग्रेटर देन दस पी एम इस तरीके से नहीं लिख सकते हो, ये गलत होगा, फिर ये एक्सेप्ट नहीं करेगा। तो कैसे करोगे? तो उसके लिए आप रेफरेंस सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे हमने लिखा ओवर टाइम, नहीं तो नॉर्मल टाइम, एंटर मारा तो एक में तो काम कर गया, लेकिन जब नीचे ड्रैग करोगे तो ये वर्क नहीं करेगा। गलत आ गया ना, ओटी दिखा रहा है, ये गलत है। क्यों? क्योंकि जब भी हम फॉर्मूले को कॉपी पेस्ट, जो फॉर्मूला का ये जो रेफरेंस दे रहे हो ए टू सी वन, ए आपका फॉर्मूले का रेफरेंस मतलब कि सेल का एड्रेस है। जैसे सी वन सी कॉलन पहला number row, A two A colon दूसरा नंबर रो, तो ये रेंज है। जब इसको हम कॉपी करके आगे पीछे ऊपर नीचे पेस्ट करते हैं तो ये इंक्रीज एंड डिक्रीज होता है। जैसे नीचे पेस्ट किया तो हर किसी का एक एक रो इंक्रीज हो गया। यहाँ देखिए जो सी टू था, जो ए टू था वो बन गया ए थ्री, जो सी टू था वो सी वन था वो बन गया सी टू। यहाँ पे गड़बड़ हो गई क्योंकि आपको मैचिंग जो करना है सी वन से करना है, लेकिन जैसे फॉर्मूला आपने नीचे ड्रैग किया सी वन आपका सी टू बन गया। तो आप चाहते हो कि आप आपको चाहते हो कि मेरा फॉर्मूला इंक्रीज ना हो, तो सी वन है हर किसी के लिए सी वन है, चाहे मैं जहां कॉपी पेस्ट करूं। तो उस केस में क्या कीजिए, एक मिनट, उस केस में आप सी वन पे जाइए और एफ फोर दबा दीजिए, मतलब कि डॉलर लगा दीजिए। जैसे एफ फोर से डॉलर लग जाता है, डॉलर लगाओगे तो फिक्स हो जाता है। इसको बोलते हैं फ्रीज करना, एब्सोल्यूट करना। मैं इसको कॉपी करके नीचे की तरफ पेस्ट करेंगे तो पूरा का पूरा आपका फिक्स रहेगा। अब देखिए यहाँ भी सी वन है, यहाँ भी सी वन है, यहाँ भी सी वन है, फिक्स हो गया। तो डॉलर लगाने से आपका फिक्स हो जाता है। तो इस तरीके से इसका यूज कर सकते हैं। जब आप किसी एक पर्टिकुलर रेफरेंस से बहुत सारे को करना हो तो कॉपी पेस्ट करते समय आप फ्रीज करना ना भूलें, फ्रीज करना जरूरी है।
सर डॉलर केवल डॉलर केवल आगे लगना है, फिर डॉलर वन भी लिखना है।
नहीं, दो एंड कॉलम दोनों के साथ लगेगा ना। अगर आपने वन आप दो आपके दो चीजें होती है ना एक रेफरेंस में, एक रो होता है एक कॉलम होता है, इंक्रीज दोनों होता है ना, रो एंड कॉलम दोनों इंक्रीज होता है। तो आप दोनों में डॉलर लगाओगे तो दोनों एब्सोल्यूट हो जाएगा, एक में लगाओगे तो एक एब्सोल्यूट होगा। जैसे कि मैं सी वन में सी वन का डॉलर हटा देता हूँ, सी का हटा देता हूँ, वन का रहने देता हूँ। तब क्या हुआ कि जब मैं कॉपी करके यहाँ पेस्ट करूंगा तो देखिए सी की जगह डी हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हमने डी के आगे का डॉलर हटा दिया। अगर डी के आगे का डॉलर अगर लगा हुआ है, सी के आगे का डॉलर लगा हुआ है, तो इसको पेस्ट करेंगे तो फिक्स रहेगा आपका। संजीव जी समझ में आया आपको?
ठीक है, हाँ आया समझ में आया।
इस तरीके से इसका यूज करते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल चलते हैं। अब नेक्स्ट एग्जाम्पल हमारे पास इस तरह से आ रहा है। नेक्स्ट एग्जाम्पल ये है हमारा कि हमें, मेरे पास एक लिस्ट है एक स्टूडेंट का, इसके सब्जेक्ट है हमारे पास। अब मुझे यहाँ पे रिजल्ट पास और फेल में देना है। कंडीशन ये है कि पास मुझे तभी करना है जब हर किसी में तैंतीस से ज्यादा नंबर है। मैंने तैंतीस पासिंग मार्क है, अगर किसी ने पासिंग मार्क से ज्यादा नंबर लाया है तो पास करना है, नहीं तो फेल करना है। ठीक है सर। अब एक इफ के अंदर में आप एक कंडीशन डाल सकते हो। अगर आपके पास मोर देन वन कंडीशन हुआ तो आपको फिर वही मोर देन वन वाला इफ डालना पड़ेगा। यहाँ पे कंडीशन दिया कि इफ लॉजिकल टेस्ट, अगर a greater than equal to thirty thirty three है। अब यहाँ पे एक इफ के अंदर हम दूसरा इफ डालना है कि अगर आपका मोर देन थर्टी थ्री है तो फिर दूसरी कंडीशन चले, नहीं तो बाहर आ जाए। अगर थर्टी थ्री है तभी दूसरा इफ चलेगा, नहीं तो बाहर आ जाएगा। दूसरा इफ में दूसरे को चेक करेगा क्या है ग्रेटर देन थर्टी थ्री है। अगर दूसरा भी थर्टी थ्री से ज्यादा हुआ, ग्रेटर देन इक्वल टू कर दीजिए, थर्टी थ्री से ज्यादा हुआ तो यहाँ पे तीसरा इफ चलेगा। एक चैन सिस्टम हो गया कि एक दरवाजा खुलेगा then दूसरा दूसरा एक दरवाजे के अंदर दूसरा दरवाजा।
greater than equal to thirty three, ऐसा हुआ तो टेन तीसरा इफ चलेगा, तीसरा इफ चल ही चुका है, B two C two D two. चौथा इफ के लिए अगर A greater than equal to thirty three है then if पांचवा इफ, अगर पांचवा इफ पांचवा कंडीशन ट्रू होता है तो यहाँ पे मुझे शो करना है पास, नहीं तो फेल। अब इसमें ब्रैकेट ब्रैकेट बंद करने का झंझट है, कितने ब्रैकेट आपने ओपन किए उतने ब्रैकेट बंद करने, जरूरत नहीं है, एंटर मार के बाहर आइए, अपना ब्रैकेट बंद हो जाएगा। अब यहाँ पे फॉल्स रिजल्ट आ रहा है। फॉल्स क्यों आ रहा है? क्योंकि इसमें पास एक बार करेगा लेकिन फेल पांच बार कर सकता है। मान लीजिए कि एटी यहाँ पे सिर्फ ठीक है, यहाँ ठीक है, और यहाँ पे एस थ्री पे देखिए फॉल्स आ गया। तो यहीं पे इफ क्या हुआ कि एस थ्री जो मतलब कि डी थ्री आपका था, डी टू था जो आपका था, यहीं पे यहाँ ही पे कंडीशन फॉल्स हो गया, तो ये आगे चला ही नहीं, क्योंकि जो पास और फेल है ये तो पांचवें इफ का है ना, जब तक पांचवें इफ तक नहीं पहुंचेगा तो, तो पास और फेल कैसे देगा? तो क्योंकि हर इफ के हमारे पास दो, एक ट्रू पार्ट होता है, एक फॉल्स पार्ट होता है, तो इससे हमने सब इफ का ट्रू पार्ट डाला, फॉल्स पार्ट तो डाला ही नहीं। तो यहाँ पे हर किसी का फॉल्स पार्ट डाल दीजिए, कॉमा फेल, ब्रैकेट लगा के हर ब्रैकेट जो बंद हुआ है उस पे जाइए, कॉमा, यहाँ देखिए मैं इसी दूसरे इफ का कर रहा हूं, फेल फेल एंड फेल, ठीक है। अब आ गया फेल। तो कैसे परफॉर्म किया एक बार दोबारा समझ लीजिए। देखिए इस कंडीशन दिया कि इफ अगर तैंतीस है तो ये सारा चले, ठीक है, नहीं तो फॉल्स कर। मतलब कि इस इफ का जो पहली इफ है उसका ट्रू पार्ट इस इफ ले, से लेके यहां तक है और फॉल्स पार्ट हमारा इस इफ को है। Then second if अगर कंडीशन मैच किया तो सेकेंड if चलेगा। सेकेंड if में कंडीशन ही है तो ट्रू पार्ट आपका ए है और फॉल्स पार्ट आपका ए है। Then ऐसे थर्ड if जब चलेगा तो थर्ड if में फोर और फिफ्थ if का पूरा का पूरा कंसीडर आगे आता है, और कंडीशन ये होता है। इस तरीके से हर इफ अपने पहले इफ के ट्रू कंडीशन में है। मतलब कि इस तरह से अगर आपका स्नैपशॉट बनाओ तो कुछ इस तरह से बनेगा कि ये आपका if if condition हुआ कि पहली कंडीशन हुआ कि ग्रेटर देन थर्टी थ्री, इसके दो पार्ट होते हैं, एक होता है ट्रू पार्ट और दूसरा होता है फॉल्स पार्ट। ठीक है, अगर ट्रू हुआ तो यहां पे एक और इफ लगेगा। ठीक है, नहीं अगर फॉल्स हुआ तो यहां पे फेल का मैसेज आएगा। ठीक है, सेम यहाँ पे इस, इस इसके भी हर इसके दो पार्ट होते हैं, यहाँ भी ट्रू पार्ट होगा, यहाँ भी फॉल्स पार्ट होगा। ये कंडीशन हुआ, अगर ऐसा हुआ तो एक और इफ चलेगा, और नहीं हुआ तो यहाँ पे फेल और रिजल्ट दे देगा। तो सेम ऐसे हम यहाँ पे किया कि ये हमारा कंडीशन हो गया, ये पूरा का पूरा ट्रू पार्ट आ गया, मतलब कि दूसरी कंडीशन आ गई, और ये हमारा फॉल्स ए पार्ट आ गया। ऐसे एक दूसरे के अंदर चैन सिस्टम चलते जाता है। क्लियर है?
ठीक है, समझ में।
आप ट्राई कीजिएगा एक दो बार, समझ में आ जाएगा आपको अच्छे तरीके से। अब इसमें कंफ्यूजन काफी हो गई, तो हमारे पास एक और तरीका है। मतलब इसमें प्रॉब्लम क्या थी कि हमारे पास कंडीशन मोर देन वन है, तो हमारे पास एक फॉर्मूला होता है एंड का, A N D and. And formula में आप मोर देन वन लॉजिक देते चले जाइए, एक से ज्यादा कंडीशन देते दे सकते हो आप। Thirty three comma thirty three comma thirty three, sorry greater than equal to होगा ना चाहिए, thirty three comma greater than equal to thirty three comma greater than equal to thirty three.
B to के बाद आ, नहीं है।
अब क्या
बी टू के बाद आपने is equal to नहीं दिया, ग्रेटर देन।
नहीं नहीं इसमें इसमें क्या है ना कि एंड फॉर्मूले में क्या है कि जितने भी कंडीशन है ना, आप एक साथ कंडीशन डाल दीजिए, ठीक है ना, result a true and false में देता है। इसमें आपने खुद की रिजल्ट नहीं डाल सकते, ये जस्ट ये जस्ट बताएगा कि कंडीशन मैच करता है कि नहीं मैच करता है।
ठीक है। तो इसके अंदर में जितने भी कंडीशन डले हुए हैं ना, सारे कंडीशन अगर मैच कर रहे हैं तो रिजल्ट आएगा ट्रू, नहीं तो रिजल्ट आएगा फॉल्स। तो आपके पास इफ का फॉर्मूला है ही, तो आप यहाँ पे इफ फॉर्मूले यूज कीजिए। इफ अगर ये ट्रू है तो यहाँ पे आ जाए पास, नहीं तो फेल। ठीक है।
हम्म।
अब दो दो अलग अलग सेल में है, आपस में एक सेल में करना चाहते हो तो फॉर्मूला मर्जिंग अप्लाई करो। यहाँ पे देखिए एच टू से लिंक है, एच टू पे जाइए, एच टू का फॉर्मूला क्या है, ये रहा। इस फॉर्मूले को सिलेक्ट करके कॉपी कीजिए, एस्केप मार के बाहर आइए और फिर यहाँ पे एच टू के जगह पे आप एच टू का फॉर्मूला पेस्ट कर दीजिए, एंटर, और नीचे ड्रैग कीजिए। ठीक है। तो आपके पास एक ए फॉर्मूला हो गया, एक ए फॉर्मूला हो गया, जो आपको सुटेबल लगे आप उसको यूज कर लीजिए। ठीक है सर।
ठीक है, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी।
हाँ, प्रैक्टिस तो करनी पड़ेगी सर। अब ग्रेडिंग सिस्टम की बात करते हैं। अब ये मार्क्स आया है तो मार्क्स से मुझे ग्रेड ए बी सी डी, अब पास फेल नहीं है, ग्रेड है ए बी सी डी। तो मुझे यहाँ पे देना है कि अगर चालीस, एक से चालीस तक आया तो B grade, C grade, B grade, A grade and A plus. तो मैंने यहाँ पे देखा कि हर किसी नंबर के लिए कुछ ना कुछ है, तो यहाँ पे हम नेस्टेड if ही लगाएंगे। यहाँ पे एंड वगैरह मेथड नहीं लगा सकते आप। If marks अगर less than equal to forty है, मतलब फोर्टी से नीचे है, तो यहाँ पे डी ग्रेड शो कर दो। अगर इस कंडीशन में नेक्स्ट, अगर मार्क्स अगर सिक्सटी से नीचे है तो यहाँ पे सी ग्रेड शो कर दो। Then if अगर marks is less than equal to seventy five तो यहाँ पे बी ग्रेड शो कर दो। इफ अगर marks is less than equal to ninety five तो यहाँ पे ए ग्रेड शो कर दो। If marks is less than equal to, नहीं ग्रेटर देन कर देते हैं, greater equal greater than ninety five तो यहाँ पे ए प्लस कर दो। यहाँ पे क्या हुआ कि हर इफ में हर पहला इफ, हर दूसरा इफ पहले इसके फॉल्स पार्ट में, मतलब ये पहले कंडीशन चेक हुआ कि क्या है क्या है less than equal to forty है, जैसे वन फोर्टी से छोटा है तो यहाँ पे डी शो करेगा और बाकी पूरे को इग्नोर कर देगा, इसको चलाएगा ही नहीं, आगे फॉरवर्ड ही नहीं करेगा। आगे फॉरवर्ड कब करेगा, जब एक कंडीशन मैच नहीं करेगा। एक कंडीशन मैच नहीं किया, then अगली कंडीशन कि क्या है साठ से छोटा है, अगर साठ से छोटा हुआ तो सी शो कर देगा और अपने आए के पूरे फॉर्मूले को इग्नोर कर देगा, बाहर कर देगा, बाहर आ जाएगा, चलाएगा ही नहीं फॉर्मूले को, एग्जिट हो जाएगा यहाँ से। Then यहाँ पे सेम कंडीशन चेक करेगा, इसको शो करेगा, बाहर आ जाएगा, इसको चलाएगा ही नहीं। और ब्रैकेट क्लोज करने की जरूरत नहीं, ब्रैकेट अपना ब्लास्ट से क्लोज हो जाएगा। समझ में आया ग्रेडिंग सिस्टम कैसे लगाते हैं, या दोबारा करके दिखाऊं?
हम्म और नेस्टेड नेस्टेड।
हाँ, नेस्टेड if है, एक इफ के अंदर दूसरा इफ,
अच्छा अच्छा।
ये भी तो आपका नेस्टेड if ही है ना।
समझ आ गया।
आगे बढ़ते हैं। अब मुझे इस पे इंसेंटिव शो करनी है। यहाँ तक ग्रेडिंग सिस्टम था ना, ए बी सी डी शो करना है, लेकिन यहाँ पे मुझे इंसेंटिव शो करना है कि सेल्स सेल्स के काउंट क्वांटिटी ये है और हमारा कंडीशन ये है कि अगर जीरो से फोर्टी के बीच में हुआ तो फाइव हंड्रेड रुपीज देना है हमें, फोर्टी वन से एट्टी के बीच में हुआ तो वन थाउजेंड रुपीज देना है, एट्टी वन से हंड्रेड के बीच में हुआ तो टू थाउजेंड देना है, और ग्रेटर देन हंड्रेड हुआ तो फाइव थाउजेंड देना है। तो मैं जो कंडीशन मैंने यहाँ पे लगाई है, मैं सेम कंडीशन यहाँ पे अप्लाई करूंगा। ठीक है, यहाँ पे लगाऊंगा फॉर्मूला कि इफ अगर ए ग्रेटर देन, सॉरी माफ कीजिएगा लेस देन चलेगा, less than equal to forty है तो फाइव हंड्रेड। अगेन if अगर a less than equal to eighty है तो थाउजेंड, if अगर a less than equal to hundred है तो टू थाउजेंड, एंड if अगर ए ग्रेटर देन हंड्रेड है तो फाइव थाउजेंड। इंसेंटिव हो गया। ठीक है सर, कोई डाउट इसमें?
ठीक।
लेकिन इसमें एक और है कि मुझे एक एडिशनल इंसेंटिव, एक एड ऑन इंसेंटिव देना है कि अगर पचासी से पचानवे के बीच में हुआ तो आठ सौ शो करना है। अब इसमें क्या था कि हर किसी नंबर के लिए कुछ ना कुछ था, लेकिन इसमें एक बिटवीन मतलब कि एक सीरीज के लिए ही है।
तो यहाँ पे लगाएंगे कंडीशन कि इफ अगर सेल्स is greater than, अब इसमें क्या है कि इफ वगैरह नहीं लगेगा, इसमें मुझे इफ के साथ एंड लगाना पड़ेगा। जब इस तरह का आपका बिटवीन का कहीं हो कि एक से दूसरे के बीच होना चाहिए, तो मैं यहाँ पे एंड लगाऊंगा और बोलूंगा कि अगर ये greater than equal to eighty five है, और फिर वापस सिलेक्ट किया कि ये less than equal to ninety five है। अगर एंड का फॉर्मूला आपका रिजल्ट ट्रू देता है तो यहाँ पे हंड्रेड शो करना है, नहीं तो यहाँ पे जीरो शो करना है। तब यहाँ पे देखिए एट हंड्रेड आया। तो ये समझ में आया कि आप इसके साथ किस तरीके से एंड यूज करोगे। कोई डाउट?
ये एंड के बारे में बता दो तो कुछ और क्लियर किया जाए कि एंड कहाँ यूज होता है।
सर एंड वहां पे यूज होता है जहां पे आपके मोर देन वन कंडीशन है और वो कंडीशन आपका रिक्वायर है। जैसे मुझे नंबर चाहिए पचासी से बड़ा और पचानवे से छोटा, दो कंडीशन हुआ कि if text is greater than sixty eighty five and cell is less than ninety five. इस कंडीशन में मुझे क्या करना पड़ा, एंड यूज करना पड़ा। कि मैंने एंड के अंदर में दोनों डाल दिया कि भाई ए थर्टीन जो है पचासी से बड़ा होना चाहिए और ए थर्टीन ऑल्सो छोटा होना चाहिए नाइन्टी फाइव से। अगर एक कंडीशन दोनों मैच कर, दो कंडीशन चेक करेगा, दोनों कंडीशन मैच होगा तो रिजल्ट देगा ट्रू, नहीं तो फॉल्स। ठीक है, तो मैं बताता हूँ आपको यहाँ पे। और इस ट्रू एंड फॉल्स के बिहाफ पे आपका if formula A result देगा।
और सर ये सर
बताइए क्या बोल रहे?
सर मैंने बोला कि इफ जो एंड होता है वो या तो दोनों दोनों ट्रू कंडीशन ट्रू हो या दोनों कंडीशन फॉल्स हो।
नहीं नहीं नहीं, दोनों कंडीशन दोनों कंडीशन ट्रू होगा तभी यहाँ पे दिखाएगा।
एंड में अगर एक ही कंडीशन,
जितने भी कंडीशन एंड में आपने डाला है अगर वो ट्रू होगा तभी आपको रिजल्ट देगा, वरना रिजल्ट नहीं देगा। जैसे कि यहाँ देखिए ना, यहाँ पे जो हमने ये देखिए हमने ए एंड लगाया ना, यहाँ पे एक साथ कितने पांच कंडीशन दिए हैं हमने, पांचों कंडीशन अगर ट्रू होगा तो रिजल्ट यहाँ पे आएगा।
एंड में एक ही फॉर्म।
हुआ ना कि आपको भाई आपके रिजल्ट आया है, आप पास कब करते हो? जब जितने भी सब्जेक्ट आपके हैं सारे सब्जेक्ट में एक पासिंग मार्क्स से ऊपर आता है तभी आप पास करते हो ना। किसी एक सब्जेक्ट में आपको क्रॉस लग गया, नंबर पासिंग मार्क्स से कम आया तो आपका पूरा रिजल्ट फेल दिखाता है ना।
इस तरह की कंडीशन फॉलो करने के लिए। ठीक है सर,
ठीक है।
मुझे लग रहा है कि बहुत ज्यादा हो गया है तो मैं आगे नहीं पढ़ाता हूँ। ये फाइल मैं आप लोगों को मेल कर देता हूँ।
एक जरा मेरा स्क्रीन लेके आप जरा मुझे बताइए कि क्या है मेरे पास।
मैं एक मिनट आपका स्क्रीन आपका स्क्रीन ले लेता हूँ। उससे पहले एक मिनट में
सर मेरा भी एक क्वेश्चन है सर, जब आप फारग हो जाए तो।
बताइए क्या है।
सर वो मेरा पिवट पिवट पावर पिवट जो है सर, वो मैंने उसका एड इंस्टॉल किया, लेकिन वो सर उसका पावर पिवट का टैब
दो हज़ार दस में पता नहीं सर प्रॉब्लम हो रही है।
जी सर टू थाउजेंड टेन के अंदर मैंने वो
आपका पायरेटेड है ओरिजिनल है
मेरा मेरा ओरिजिनल
पता नहीं क्यों हो नहीं रहा। कल भी मैंने एक जगह पे इंस्टॉल किया था बट हुआ नहीं रहा। एक बच्चा और बढ़ता है, ये है ना क्या नाम उनका, अभी राजकुमार जी तो है, बात कल बात कर रहे थे I think. आप ही बोले थे राजकुमार जी?
मेरा भी नहीं हुआ है।
और नहीं हो रहा है सर, उसमें देखना पड़ेगा क्या प्रॉब्लम है।
सर क्योंकि वो एक्सेल थर्टी टू बिट का जो है, मेरी एक्सेल थर्टी टू बिट है टू थाउजेंड टेन, तो मैंने उसका थर्टी टू बिट का ही पावर पिवट इंस्टॉल किया है वो सर, लेकिन इंस्टॉल तो हो गया लेकिन वो डिसेबल्ड डिसेबल्ड में ही आ रहा है, वो जो एड के अंदर अनेबल नहीं हो रहा।
अच्छा मैं अभी देख लेता हूँ सर, आपको अभी बताता हूँ कैसे होगा। अब सर आपने अपनी मेल आईडी मुझे भेजिए, अब तब तक मैं इनका इनका ले लेता हूँ ना स्क्रीन।
Rahul Gupta four seven six nine.
आप ऐसे ये कीजिए, चैट पे भेजिए सर, इतना याद नहीं रहता है। तो मैं स्क्रीन कीजिए सर,
हाँ जी, हाँ जी,
सर मुझे
मेल आईडी आपने भेजी ना सर, सबको भेज दूंगा।
हाँ जी,
नहीं आप सो my screen पे क्लिक किया संजीव गौतम जी?
स्क्रीन ले लिया आपने?
हाँ स्क्रीन पे किया आपने, आया मैसेज पॉपअप नहीं आया आपके पास? सो my screen पे क्लिक कीजिए,
किस पे?
सो my screen.
अच्छा, व्यू कंट्रोल, कंट्रोल स्क्रीन।
हाँ बताइए क्या बोल रहे हैं आप?
ये देखिए M M five M six में देखिए फॉर्मूला डेट को जो है एक पर्टिकुलर डेट से जो है ना डेज निकाले गए हैं।
हाँ
जो एम थ्री के अंदर डेट डाली है थर्टी जून,
कहाँ डेटेड का लगा हुआ है, इसमें जितने भी दो, दो डेटों का बीच का डिफरेंस निकाला हुआ है डे में। इस नॉर्मल इसको माइनस करके भी निकाल सकते हो आप,
माइनस कैसे करते हैं क्योंकि ये तो date.
जो latest latest date minus oldest date.
अच्छा, डेट एंड if क्या मतलब है? ये सिक्स,
Dated if एक फॉर्मूला है जो दो डेटों के बीच में डिफरेंस निकालता है, और डिफरेंस आप चूज कर सकते हो, आपका डिफरेंस मंथ में चाहिए या ईयर में चाहिए या डे में चाहिए। ये आपकी अगली क्लास अगली क्लास में कवर होगा ये चीज। ये डेट एंड टाइम फॉर्मूले में है। अभी हम लॉजिकल चल रहे हैं, लॉजिकल बाद टेक्स्ट पढ़ेंगे, then date and time पढ़ेंगे।
अच्छा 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 ठीक है। एक जो हमारा जो जो हमारा जो वो नंबर फॉर्मेट में डेट का जो स्ट्रक्चर है ना, उससे बड़ी दिक्कत आती है, इसके लिए जरा बाद में आपने एक बार टाइम लेंगे आप, इसमें भी दिक्कत आती है।
ठीक है ना? ठीक है सर।
ठीक है। अच्छा एक चीज और है, जरा सात बजे का टाइम है ना, आज तो ईद है, तो सात ही बजे शुरू कर दीजिए, क्योंकि हमें आठ बजे के बाद
और सर एग्जैक्ट सात बजे एग्जैक्ट आज तो सर नंबर टाइप करने में लगे, काफी लोगों का नंबर मुझे मोबाइल में टाइप करने पड़े ना, ग्रुप बनाना पड़ा, इसलिए टाइम लग गया थोड़ा सा। सबका नंबर मैंने
सर मुझे भी आठ बजे बिल्कुल ऑफिस निकल जाना पड़ता है।
जरूर सर सात बजे सर
आठ बजे सभी को जाना होगा, आठ बजे
सर सेवन
सर मैं पाँच बजे होता है, पाँच से छः, छः से सात, तो सात बजे से ही आपको मैं भेज दूंगा इसमें, आप लोग टाइम पे ज्वाइन कर लीजिए।
सर सात सर सात सात पैंतालीस कर लीजिए।
नहीं आप
ठीक है, ठीक है।
सर
हाँ सर क्या बोल रहे हैं?
सर कहता हूँ sir seven to seven five कर लीजिए सर, एट ओ क्लॉक मैं रहता हूँ।
तो कोशिश करेंगे।
चलिए फिर कितने भी।
सर मेरा मेरा।